आपको अपने चनल में वेलकम कहती हूँ शुरू करती हूँ अल्हा के नाम से जो बड़ा ही में रुबान और नाहे थी रहम करने वाला है असलातु असलामु अलाइका या रसुल अल्हा वाला आलिका वा सहाबिका या हबीब अल्हा नासरीन आज की इस वीडियो में मैं आपको सुरह अलबक्रा की आयत नमर 188 से तरजमा और उसकी तफसीर बियान करूंगी तो वीडियो का आगास करते हैं और आपस में एक दुसरे का माल नहाक ना खाओ और नहाकमों के पास इनका मुकदमा इसलिए पहुंचाओ कि लोगों का कुछ माल ना जायस तोर पर जान बूच कर खा लो और आपस में दुसरे का माल नहाक ना खाओ इस आयत में बातल तोर पर किसी का माल खाना हराम फरमाया गया खुआ लूट करो या चीन कर चोरी से या जुए से या हराम तमाशों या हराम कामों या हराम चीजों के बदले या रिश्वत या जूटी गवाई से ये सब ममनूँ और हराम है इसे मालम हो कि नाजाइज फाइदे के लिए किसी पर मुकदमा बनाना और इसको हकाम तक लेकर जाना नाजाइज और हराम है इसी तरह अपने फाइदे की घर से दूसरों को जरर पहुंचाने के लिए हकाम पर असर डालना रिश्वतिन देना हराम है हकام तक रसाई रखने वाले लोग इस आएट के हुकम को पेशे नज़े रखें हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह टाला अन्हों इसे रिवायत है नभी अकरीम अल्हाई लाही वाली असलम ने अर्शाद फरमाया आयत नबर 119 तुम से ने चांद के बारे में सवाल करते हैं तुम फरमा दो ये लोग और हज के लिए वक्त की अलामते हैं और ये कोई नेकी नहीं कि तुम घरों में पिछली दिवार तोड कर आओ हाँ असल नेक तो प्रेजगार होता है और घरों में उनके दर्वाजों से आओ और अल्लहा से डरते रोहो इस उमीद पर के तुम फलाह पाओ या सालूना का आनिल आहिल लादी तुम से नए चांद के बारे में सवाल करते हैं या ऐत हजरत मास बिन जबल रसी आल्लह अनहू और एक दूसरे सحाबी रसी आल्लह अनहू के जुआब नाजलोई इन दोनों ने नभी करीम से चांद के घटने बढ़ने के मतलक सबाल किया इस के जुआब में चांद के घटने बढ़ने के सबब की बचाए इसके वुआइद बियान फर्माए कि वो वक्त की अलामते हैं और आदमियों के हजारा दीनी और दुनियावी काम इससे मतलिक हैं जरात, तजारत, लेंदेन के मामलात, रोजे और ईद के उकाद, औरतों की इदतें, दूद पलाने के मुदतें और दूद चुड़ाने के वक्त और हच के उकाद इससे मालूम होते हैं क्योंके शुरू में जब चांद बारीक होता है तो देखने वाला जान लेता है कि अब्तदाई तारीखे हैं और जब चांद पूरा हो जाता है तो मालूम हो जाता है कि ये महीने की दर्मियानी तारीख है और जब चांद छुप जाता है तो मालूम होता है कि महीना खतम पर है और फिर महीनों से साल का हिसाब होता है ये वो कुदती जंतरी है जो आसमान के सफ़े पर हमेशा खुली रहती है और हर मुलक और हर जबान के लोग पड़े भी और बेपड़े भी सब इसे अपना हिसाब मालूम कर लेते हैं याद रहे कि बहुत से हकाम में चांद का हिसाब रखना जरूरी है जैसे बाले कोने की अमर के इतबार से यूही रोजा इद हज के महीनों और दिनों के बारे में यूही ज़कात में जो साल गुजरने का इतबार है वो भी चांद के इतबार से है और ये कोई नेकी नहीं जमाने चालियत में लोगों की ये आदत थी कि वो जब हज के लिए हराम बांद लेते तो अपने मकान में उसके दर्वाजे से दाखिल ना होते अगर जुरत होती तो पिछले दिवार तोड़ कर आते और इसको नेकी जांते इस पर ये आद नाजल होई कि ये कोई नेकी नहीं कि तुम घरों के पिछे से आओ असल नेकी तक्वा होफ खुदा और हिकाम इलाही की आतात में है इससे मालुम हुआ कि किसी चीज़ को बग़र ममानत के नाजाइस संज़ना जहालत है अपनी तरफ से गलत किसन की रसमें और वबंदियां लगा लेना जाइस नहीं बहुत से कम वैसे जाइस होते हैं लेकिन अपनी तरफ से शेरन जरूरी समझ लेने से नाजाइस हो जाते हैं जैसे मुसल्मान फोट चुदगान के इसाले सौब के लिए सौइम चालिसमा वगारा के लिए करते हैं वैसे करें तो जाइस हैं लेकिन अगर ये समझ कर करें कि ये करना जरूरी है या दूसरे और चालिसमें दिन ही करना जरूरी है तो नाजाइस है यूही सोयम और चालिसमा वगारा जाइस है तो इन्हें अपनी तरफ से नाजाइस कहना भी हारांग है गुफार के तरज अमल की नकाली है बेरहाल इफरात और तफरीद से बचना जरूरी है और इस तरह की चीजों की तरफ गोर करना चाहिए शादी, मर्ग और जिनकी के दीगर मामलात में ना जाने कैसी कैसी रसमे कहां से घुसाती है आयत नमबर एक सो नवे और अल्ला की रा में उन से लड़ो जो तुम से लड़ते हैं और हद से ना बढ़ो बेश्यक अल्ला हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता वकातिलो फी सबीरिल्लाही और अल्ला की रा में लड़ो छे हिजरे में उद्देबिया का वाक्या पेश आया इस साल हजरत मुहम्मद अल्लाही वाली वसलम मदीना तईबा से उम्रे के एरादे से मक्का मुकरमा रवाना हुए मुश्रकी ने हज़ूर अकदस अल्लाही वाली वसलम को मक्का मुकरमा में दाखिल होने से रोका और इस पर सुल्ह हुई कि आप अएंदा साल तश्रीफ लाएंगे तो आपके लिए या तीन रोस के लिए मक्का मुकरमा खाली कर दिया जाएगा चनाचे अगले साल साथ हिज्रे में हजूर सुल्ह लाही वाली वसलम्रे की कज़ा के लिए तश्रीफ लाए अब हजूर अनवर सुल्ह लाही वाली वसलम के साथ 1400 सहाबात थे मुसल्मानों को ये अंदेशा हुआ कि कुफार ने अगर बादा पूरा ना किया और हरम मक्के में हुर्मत वाले महीने, जिल औ कदा में जंग की तो मुसल्मान चुन्के हालते हैराम में होंगे. इसलिए इस आलत में जंग करना इन के लिए बड़ा मुश्किल था. क्योंके जमाने जालियत से अब्तदा इसलाम तक ना हरम में जंग जाइस थी ना हुरमत वाले महीनों में लहाजा इन्हें तरद्द हुआ कि इस वक्त जंग की इजाज़त मिलती है या के नहीं इस पर ये आएत नाजल हुई आएत में इजाज़त का माईनी या तो ये है कि जो कुफार तुम से लड़ें या जंग की इप्तदा करें तो तुम इन से दीन की हमायत और एख्यास के लिए लड़ो ये हुकम इप्तदा इसलाम में था पिर मनसूफ किया गया और कुफार से कताल करना वाजब हुआ ख्याज़ वो इप्तदा करें या ना करें ये माईनी है उन से लड़ो जो तुम से लड़ने का इरादा रखते हैं ये बात सारे ही कुफार में है क्योंकि वो सब दीन के मुखालिफ और मुसल्मानों के दुश्मन है खुआ उन्होंने किसी वज़ा से जंग ना की हो लेकिन मुखा पाने पर चुपने वाले नहीं ये माईनी भी हो सकते हैं कि जो काफिर मुसल्म मेदाने जंग में तुम्हारे मुकाबले पर आएं और वो तुम से लड़ने की कुद्रत और एहलियत रखते हूं तो इन से लड़ो इस सुरत में जईफ, बुड़े, बचे, मचनून, अपाच, अंदे, बेमार और और उड़तें वगारा जो जंग करने की कुद्रत नहीं रखते हैं और वो जंग में न 나오는 तो शरीक हैं, और नहीं जंग करने वालों की किसी किसम की मदद कर रहें हैं तो ये अफराद इस हुक्म में दाखिल ना होंगे और इने कतल करना जायظ नहीं, वालाताता दूँ और जियादती ना करो इसे मुराद है कि जो जंग के काबिल नहीं उन से ना लड़ो या जिन से तुमने एहद किया हो या बगएर दावत के जंग ना करो क्योंके शेरी तरीका ये है कि पहले कुफार को इसलाम की दावत दी जाए और अगर वो इनकार करें तो इनसे जज़िया तलब किया जाए। और अगर इससे भी इनकार करें तब जंग की जाए। इस माईनी पर आएक का हुकम बाकी है, मन्सूख नहीं। आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में दौाओं में याद रखिएगा तब तक के लिए लिए लाहाफिस